hi guys, Priya's kitchen में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं modak की recipe. Bappa के दिन चल रहे हैं और अलग-अलग तरीके के हम modak बनाते हैं। तो चलिए आज हम बना रहे हैं नारियल के modak. तो यहाँ पास मैंने लिया है ये जो Pani wala Nariyal आता है वो नारियल मैंने लिया है। तो इसके हम जो ऊपर वाला जो ब्राउन पार्ट होता है हम इस तरह से इसे छील कर निकाल लेंगे। तो ये देखिए बहुत आसानी से ये छील कर निकल जाता है और बहुत ही simple recipe है। आप ज़रूर एक बार घर पर ट्राई करें। बप्पा के लिए अलग-अलग तरीके के modak बनाने में बहुत ही मज़ा आता है। तो आज मैं आपके लिए Nariyal modak बना बता रही हूँ। तो ये देखिए हमने इसे इस तरह से छील कर निकाल लिया है। मैंने पहले ही नारियल को छील कर और इस तरह से छोटे टुकड़ों में मैंने काट कर रख लिया था। तो इसे भी अब हम छोटे टुकड़ों में काट कर रख लेते हैं। तो ये देखिए हम इस तरह से काट लेंगे इसे। तो गाइस अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा ताकि मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो ये देखिए बहुत ईजी ही कट जाता है। अब हम इसे डालेंगे एक जार में। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ एक मिक्सी का जार और इसमें हम इसे डालकर अच्छी तरीके से हम इसे पीस लेंगे। अगर आपको पीसने में दिक्कत हो तो आप इसमें थोड़ा सा दूध या पानी मिला सकते हैं। तो ये देखिए बहुत आसानी से पीसकर रेडी हो चुका है। तो बस अब इसमें हम तो चलिए इसे अब हम साइड में करते हैं। और अब यहाँ पास हम चढ़ा रहे हैं एक कढ़ाई। तो कढ़ाई में मैं यहाँ घी नहीं डाल रही हूँ, तो इसे हम डायरेक्ट ही जो हमने नारियल को पीस कर रखा था हमें इस कढ़ाई में डाल देंगे और इसे मीडियम फ्लेम में पाँच मिनट के लिए इसे हम सेक लेंगे ताकि जो इसका पानी है वो अच्छी तरीके से ख़त्म हो जाए। इसका हमें कलर नहीं चेंज करना है, तो इसे आप बिल्कुल धीमे गैस के फ्लेम में ही आप इसे इस तरह से लगातार चलाते हुए पकाएं। तो ये देखिए मैं इसे लगातार चलाते हुए पका रही हूँ। इससे पहले मैंने बेसन के भी modak बनाए थे और मैदा के भी modak मैंने बनाया था। अगर आप लोगों ने अभी तक वो रेसिपी नहीं देखी है modak की तो आप उसे भी ज़रूर देखें। तो ये देखिए हमारा जो ये modak का जो नारियल है वो अच्छी तरीके से पक चुका है। जो इसके एक्स्ट्रा पानी था वो भी अब इसका ख़त्म हो गया है। तो बस इस टाइम पे हम डालेंगे इसमें shakkar. तो मैं यहाँ पास एक कटोरी के करीब shakkar डाल रही हूँ, छोटी कटोरी जो होती है उसके करीब। मीठा कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। और इसे अच्छे तरीके से हम मीडियम फ्लेम में ही पकाएंगे। तो ये देखिए चलाते हुए मैं इसे पका रही हूँ। बहुत ही simple recipe है, बहुत जल्दी बन जाती है ये modak. तो आप ज़रूर एक बार घर पर इसे ट्राई करें।
ये देखिए यहाँ पर जो हमने चीनी डाली थी वो मेल्ट होने लगी है और ये अच्छे तरीके से जो हमारा नारियल है उसमें इस तरीके से अच्छे तरीके से बंध रहा है। तो इस टाइम पे मैं इसमें डाल रही हूँ elaichi powder. अगर आप इलायची खाना पसंद नहीं करते हैं, आपको सिर्फ नारियल का फ्लेवर ही पसंद है, तो आप यहाँ पर elaichi powder को स्किप भी कर सकते हैं। तो ये देखिए हम इसे लगातार चलाते हुए पका रहे हैं। तो बस हमारा जो ये नारियल का बैटर है तैयार है। तो यहाँ पर हम गैस बंद करेंगे और इसे अलग प्लेट में हम निकाल कर रख लेंगे। तो ये देखिए जब तक ये ठंडा नहीं होता इसे हम इसी तरह रख देते हैं। तो ये देखिए जो हमारा बैटर है वो ठंडा हो चुका है। तो इसे मैं दो पार्ट में कर रही हूँ क्योंकि मुझे इसे थोड़ा सा कलरफुल बनाना है, क्योंकि दिखने में भी अच्छा लगना चाहिए, स्वाद में तो अच्छा होता ही है। तो इसे मैं अलग कर रही हूँ। तो ये देखिए मैं आधा बैटर अलग करके इसे हम साइड में कर देंगे। तो इसे मैं साइड में कर देती हूँ और जो ये वाला बैटर है हम इसके पहले modak बना लेते हैं। तो यहाँ पास मैं ले रही हूँ एक modak मोल्ड। अगर आपके पास नहीं है तो आप हाथ से भी इसे बहुत इजी बना सकते हैं। मैंने बेसन वाला बिना मोल्ड का ही बनाया है, आप उसे देख भी सकते हैं कि किस तरह से हम बना सकते हैं। तो यहाँ पास मैंने कुछ ड्राई फ्रूट लिए हैं। तो मैंने यहाँ पर छोटे टुकड़ों में काजू और बादाम को मैंने काट कर ले लिया है। तो इस तरीके से हम मोल्ड में लगा देंगे इसे और थोड़ा थोड़ा सा हम इसमें बैटर लेंगे और इस तरह से अच्छे तरीके से हम इसमें अपना जो बैटर है नारियल का हम इसमें डाल देंगे। तो ये देखिए हम इसमें अच्छी तरीके से मोल्ड में इसे डाल देते हैं और इसे हम बंद करेंगे। अगर इसमें कुछ एक्स्ट्रा बाहर निकलेगा तो हम उसे भी किनारे कर देंगे। तो, तो ये देखिए इस तरह से पैक करेंगे और ऊपरी हिस्सा हिस्से में जो भी है तो हम इसमें और बैटर डाल देंगे। अच्छे तरीके से हम इसे पैक कर देंगे। तो जो एक्स्ट्रा बैटर हो उसे आप निकाल दीजिए। तो ये देखिए मैंने अच्छे तरीके से इसे दबा दबा कर मोल्ड में अच्छे तरीके से पैक कर दिया है। अब बस इसे हम धीरे हाथ से, बिल्कुल हल्के हाथ से हम इसे मोल्ड को खोलेंगे। तो ये देखिए बहुत आसानी से ये मोल्ड खुल जाता है और कितना अच्छा हमारा ये modak बनकर तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं कितने इजी, कितने सिंपल तरीके से ये हमारा modak बनकर रेडी हो गया है। तो इसी तरीके से हम अपने बाकी के भी modak बनाकर रेडी कर लेते हैं। तो इसे हम रखेंगे अलग प्लेट पे और दोबारा से हम इसी मोल्ड में फिर से हम modak बनाकर रेडी कर लेंगे। तो चलिए मैं सारे modak बनाकर रेडी कर लेती हूँ। तो एक्स्ट्रा जो हमारे बैटर उसे हम इस तरह से किनारे कर से निकाल देंगे और ऊपर से अच्छी तरीके से हम इसे पैक कर देंगे।
तो ये देखिए हमारा modak बनकर रेडी हो चुका है और ये कितना अच्छा दिखने में भी लगता है और खाने में भी उतना ही टेस्टी है। तो चलिए ये देखिए हमारे ये सारे modak बनकर रेडी हो गए हैं। तो मैंने एक पहले ही कहा था मैं थोड़े से कलरफुल modak बना रही हूँ। तो अब इसे हम थोड़ा साइड करेंगे जो हमने अलग से बैटर निकाल के रखा था। तो इसमें मैं यहाँ पास डाल रही हूँ ऑरेंज food colour. अगर आपके पास ऑरेंज food colour ना हो तो आप इसमें, आपके पास जलेबी कलर हो, कोई सा भी कलर हो, आप इसमें डालकर मिक्स कर सकते हैं। तो हम ये कलर को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए ये अच्छा कलर आ चुका है इसमें। तो बस अब हम थोड़ा इसके भी बनाते हैं। तो हमने फिर से थोड़ा सा मोल्ड में हम थोड़ा सा घी लगाएंगे ताकि जो हमारे modak हैं वो इस मोल्ड में चिपके ना। और इस तरह से हम बंद करके थोड़ा थोड़ा करके हम अच्छे दबाते हुए हम इसमें बैटर डालेंगे। अच्छे से दबाते हुए डालें। तो ये देखिए हम इस तरह से अच्छे से दबाते हुए हम इस मोल्ड में जो हमारा बैटर है नारियल का हम उसे डाल देंगे। आप इसे सूखे नारियल से भी बना सकते हैं, मैं लेकिन यहाँ पर जो Pani wala Nariyal होता है उससे बना रही हूँ। तो ये देखिए हमने इसे अच्छे तरीके से पैक कर दिया है। जो एक्स्ट्रा बाहर की तरफ अगर निकला होगा तो हम उसे भी निकाल देंगे और हल्के हाथों से हम इस तरह से इसे खोलेंगे। तो ये देखिए हम इस तरह से इसे खोल कर निकाल लेंगे और ये कितना सुंदर बनकर रेडी हो चुका है, आप देख सकते हैं। तो इसी तरह आप अपने मनपसंद के कलर से या इसमें आपको कोई भी स्टफिंग और डालना है, जैसे मैंने यहाँ पर बादाम काजू की स्टफिंग डाली है, आप कोई भी स्टफिंग इसमें डाल सकते हैं और बना सकते हैं, अपने मनपसंद के फ्लेवर से बना सकते हैं, जैसा आप बनाना चाहें उस तरीके से बना सकते हैं। ये बहुत सिंपल तरीका है नारियल से modak बनाने की रेसिपी। तो इसी तरह हम अपने बाकी सारे modak बनाकर हम रेडी कर लेते हैं। तो ये देखिए हमने फिर से इसे मोल्ड में अच्छे से डाल दिया है और इस तरह से हम इसे निकाल लेंगे। तो हमारे सारे modak बनकर रेडी है। हम इसी तरीके से इसे बनाकर हम रेडी कर लेंगे। तो गाइज़ अगर आपको ये modak की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। कमेंट्स में ज़रूर बताइए कि आपको ये modak की रेसिपी कैसी लगी। Thank you.